अपने जन्म दिन पर यामी गौतम उस समय को याद करती हैं जब उन्होंने एक टीवी शो की शूटिंग के पहले दिन एक द्रिशे में कुछ सवाल किया था और उन्हें बाहर निकाल दिया गया था यामी गौतम ने कहा है कि एक बार उन्हें एक शो से बाहर निकाल दिया गया था क्योंकि उन्होंने एक सीन के बारे में सवाल पूछ लिया था यामी एक नए इंटर्व्यू में दैनिक भासकर से बात कर रही थी, जब उन्होंने शोबिज में अपने शुरुवाती दिनों को याद किया यह खुलासा करते हुए कि जीवन में एक अलग मोड आने से पहले वह एक आएस अधिकारी बनना चाहती थी यामी ने कहा कि उन्हें अपना पहला प्रस्ताव एक टीवी शो में काम करने का तब मिला जब वह पढ़ रही थी उन्होंने तीन टीवी शोज में काम किया जिन्हें जल्द ही ओफेर कर दिया गया उस समाई को याद करते हुए जब उन्होंने एक द्रिशे के बारे में सवाल पूछा और हटा दिया गया अभिनेता ने कहा यह सच है शूटिंग के पहले दिन मेरे पास एक द्रिशे के बारे में कुछ सवाल थे मैंने शूटिंग के पहले दिन एक द्रिशे में कुछ सवाल किया और सभी ने मुझे घूर कर देखा मैं कैसे सवाल कर सकता हूँ जब मैं अगले दिन सेट पर लोटा और अपनी स्क्रिप्ट पड़ रहा था तो एक व्यक्ती मेरे पास आया और बोला आप घर जा सकते हैं झाल